हेलो नमस्कार दोस्तों, SmartHindi यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों एक रिक्वेस्टेड वीडियो होने वाले है, क्योंकि मेरे एक व्यूअर्स ने मुझे कमेंट किया था कि सर मैंने गूगल एडसेंस पे जो आईडी वेरिफिकेशन होते हैं उसमें मैं पैन pan card के साथ मैं करना चाहता हूँ, लेकिन pan card का जो एड्रेस नहीं होता तो एड्रेस का किस तरीके से हम निकाल सकते हैं वो भी ऑनलाइन, ठीक है। तो Online pan card निकालने के लिए जो प्रोसेस है वो आज मैं आपको दिखाऊंगा। और आपका ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस, अगर आप गूगल एडसेंस के साथ काम करते हैं या आपका कोई ब्लॉग या कोई यूट्यूब चैनल है जो आप गूगल एडसेंस के साथ जोड़ रहे हैं और उससे आप पैसा अर्निंग कर, करना चाहते हैं लाइफ टाइम के लिए, तो आपको जो अपना आईडी वेरिफिकेशन करना बहुत ही ज़रूरी है, जो आपको एडसेंस जो कराता है, ठीक है। उस पर आपका pan card, वोटर आईडी, तो वोटर आईडी तो मतलब में तो, तो एड्रेस तो होता है, ठीक है, लेकिन pan card में आपका एड्रेस नहीं आता है। pan card का एड्रेस फाइंड निकालने के लिए एक ऑप्शन मिल जाता है जो आपके pan card के साथ जो लिफाफा आता है उसका उसमें होता है, लेकिन अगर वो आपका खो जाए तो आप निकालेंगे कैसे। तो मैं ये जो साइट में आपको दिखा रहा हूँ अभी आपके सामने स्क्रीन पर, ये साइट का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके यहाँ पर आप किस तरीके से क्या करना है सब कुछ मैं बता रहा हूँ। तो इस यहाँ पर देखिए, इस साइट का लिंक आपको तो मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको करना क्या होगा वो सब मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करके रखिएगा और मुझे आप इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये लिंक मैं आपको नीचे प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहाँ से जाके आराम से यहाँ पर साइन अप वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पर पहले आप जाएंगे रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आपका सिंपल सा आपका यहाँ पर आ, आपका जो भी पैन, आपका जिसके नाम पर pan card है, ठीक है, तो यहाँ पर इंडिविजुअल सेलेक्ट कर देना, उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। आपके नाम पर अगर है तो pan card, और जिसका नाम पर आप एडसेंस के साथ जोड़ना चाहते हैं तो उसका नाम यहाँ पर, उसका पैन नंबर यहाँ पर आपको डालना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पैन नंबर आप डाल दीजिएगा। अगर आपके नाम पर है, आपका मम्मी पापा जिसके नाम पर है उसका नाम यहाँ पर सब कुछ वगैरह, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, ठीक है, यहाँ पर डालना होगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से यहाँ पर डालना है, ठीक है। यहाँ पर रेसिडेंट पर आपको क्लिक कर देना है। तो फटाफट से मैं यहाँ पर भर देता हूँ। देखिए इस तरीके से भर देना है, ठीक है। इस तरीके से मैंने यहाँ पर भर दिया है। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों, आप पूरा ध्यान से देखिएगा, स्टेप बाय स्किप करके मत देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल देना है, कॉन्फर्म पासवर्ड। यहाँ पर प्राइमरी, यहाँ पर सीक्रेट क्वेश्चन, ये कुछ सिक्योरिटी के लिए होता है दोस्तों। आप यहाँ से क्वेश्चन सेलेक्ट कर लीजिएगा और उसके साथ आपका आंसर जो नीचे देखिए आंसर क्या होगा, आंसर आप चूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक सिक्योरिटी क्वेश्चन दे देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। What is your bit name, तो यहाँ पर मैं यहाँ पर आंसर जो होगा बाद में जब मैं यहाँ पर लॉगिन करने में अगर कुछ प्रॉब्लम आए या कुछ सिक्योरिटी के लोग कुछ पूछे तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन शो हो सकता है, ठीक है। ये बहुत ही मतलब सिक्योरिटी के लिए दे रहा है, ठीक है। तो ये आप कर लीजिएगा, ये स्टेप बाय स्टेप ये कर लीजिएगा। मैं यहाँ से आपको दिखा दे रहा हूँ। सेकंड भी एक सेकेंडरी सीक्रेट क्वेश्चन जो आपको मिल जाएगा, आप यहाँ से डाल दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर लैंडलाइन नंबर आपका है तो डाल दीजिए, फैक्स नंबर नहीं चाहिए, ठीक है। प्राइमरी मोबाइल नंबर आपको डालना है, आपका मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। और मोबाइल नंबर बिलोंग टू, आप किसके किसके साथ आप ये मोबाइल नंबर अगर कोई आपके फैमिली मेम्बर किसी का है तो आप यहाँ से अटैच कर, कर, कर सकते हैं। और ये मैंडेटरी है, आपको ये से करना होगा, ठीक है। यहाँ पर लाल एक स्टार बोल दे रखा है, यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपको मैंडेटरी है, करना ही होगा। ईमेल आईडी आप डालेंगे, एक्टिव ईमेल आईडी, वहाँ पर एक कोड जाएगा इसलिए। और उसके साथ बिलोंग करने वाला कोई ईमेल आईडी घर का आपका किसका भी मेंबर का हो आप डाल दीजिएगा। कंट्री यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया और सब डिटेल्स यहाँ पर आपको डाल देना है, ठीक है। पिन कोड एरिया का सब कुछ यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर से मैं फटाफट कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर से मैं फटाफट सब कुछ मैंने फिल करके दिया हूँ और उसके बाद मैं अभी यहाँ पर कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर दूँगा, ठीक है। और अभी देखिए आपके जो मोबाइल नंबर पहले वाला में आप डाला है और जो ईमेल आईडी डाला वहाँ पर दो आपका यहाँ पर ओटीपी जाएगा, ठीक है। उस ओटीपी को आपको फिल करना होगा। तो यहाँ पर देखिए ओटीपी जाएगा, मोबाइल नंबर मेरा शो कर रहा है यहाँ पर जो ओटीपी जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कंफर्म कर देना है। अभी देखिए यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। Email OTP, mobile OTP, mobile OTP, email OTP जो आपको ईमेल चेक करना होगा, जो भी ईमेल पहले आपने जो डाला है, ठीक है, वहाँ पर। और मोबाइल ओटीपी जो आपके मोबाइल नंबर जो डाला है वहाँ पर, यहाँ पर ओटीपी दोनों ओटीपी डालने के बाद वैलिड पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया ओटीपी, अभी यहाँ पर वैलिड पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपके सामने यहाँ पर सब कुछ आ जाता है, ये और यूज़र आईडी आ जाता है, यहाँ पर ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह यहाँ पर आ जाता है, और यहाँ पर एसएमएस और यहाँ पर ईमेल आईडी, जो मोबाइल नंबर, यहाँ पर सब कुछ हो जाता है। यहाँ से आपको सिंपल सा लॉगिन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर यूज़र आईडी आपका जो पैन नंबर है वो होगा, और पासवर्ड आप जो जो चूज़ करके रखा है उसको आपको यहाँ पर डालना है। डालने के बाद इस इस तरीके से लॉगिन हो जाता है। अगर आधार के साथ अभी आप लिंक करना चाहते हैं तो लिंक कर सकते हैं, नहीं तो बाद में भी कर सकते हैं। मैं अभी यहाँ पर लिंक नहीं करना चाहता हूँ, ठीक है। ये मेरे मम्मी का नाम पर है तो यहाँ पर मैं अभी लिंक नहीं करना चाहता हूँ, मैं बाद में करूँगा, इसलिए मैं अभी यहाँ पर लेटर कर दूँगा। अगर लिंक करना चाहते हो तो यहाँ पर आधार नंबर आप डाल के लिंक कर सकते हैं। लिंक नाउ पर क्लिक कर देना, I agree पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अभी मैं लेटर कर देता हूँ, बाद में कर लूँगा। अभी देखिए यहाँ पर आपका मेन जो डिटेल, जो मेन पार्ट जो है यहाँ पर आपको कहाँ मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर एड्रेस जो होता है, देखिए pan card का एड्रेस आपको कहाँ पर मिल जाता है। pan card का एड्रेस आपको देखिए यहाँ पर ढेर सारा ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको मेन जो चीज़ जो मिल जाएगा प्रोफाइल वाला ऑप्शन पर, ठीक है। देखिए my profile पर जब आप क्लिक करेंगे सब कुछ यहाँ पर ही आपको मिल जाता है दोस्तों। जितना भी डिटेल्स आपने फिल करे हैं होंगे और जब pan card बनाते समय जो एड्रेस डाला होगा सब कुछ यहाँ पर शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए पैन एड्रेस देख सकते हैं, और जो मेन एड्रेस जो आप जब डालेंगे एडसेंस पर जब आप डालेंगे, जब वेरीफाई करना है तो एड्रेस कौन सा वाला डालेंगे आप देख सकते हैं। यहाँ पर एड्रेस बोल के जो आ रहा है वहाँ पर अब वो वाला है, ठीक है। मैं फिर से दिखा दूँगा आपको। ये जो एड्रेस अभी जो हमने फिल किया ये एड्रेस आपका अभी जो फिल किया था। और आधार डिटेल्स में ये तो आपका अभी लिंक किया ही नहीं तो नहीं आएगा। अभी जो मेन एड्रेस जो है ये है एड्रेस, ठीक है। इस एड्रेस को सेम टू सेम आपको गूगल एडसेंस के जो एड्रेस वाले जो ऑप्शन है वहाँ पर वहाँ पर उस फॉर्म पर ये सेम टू सेम डाल देना है, ठीक है। अगर pan card से अगर आप एडसेंस का साथ लिंक करना चाहते हैं तो ये एड्रेस आपके लिए वहाँ पर यूज़ करना है। कोई अदर कोई दूसरे तरीके का आप एड्रेस मत यूज़ कीजिएगा, जो आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ जो लिंक है एड्रेस वही डालिएगा, नहीं तो आपका वेरीफाई नहीं होगा, लेट होगा, ठीक है। तो यही था दोस्तों आज के वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाय दोस्तों।